मंजिल पाना तो बहुत दूर की बात है, गुरूर में रहोगे तो रास्ते भी नहीं देख पाओगे। हेलो दोस्तों, मैं Kamal Singh स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel studywithpunahur में। दोस्तों, हम पढ़ रहे थे महाद्वीप, महाद्वीप पढ़ा, महाद्वीपों के बारे में बेसिक जानकारी ली। उसके बाद हम नदियां पढ़ रहे थे महाद्वीपों की। हमने एशिया महाद्वीप की नदियां पढ़ ली, यूरोप की पढ़ ली, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। हमें पढ़ना है अफ्रीका महाद्वीप, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, इसके बाद नदियां समाप्त हो गई। तो आज हम पढ़ेंगे अफ्रीका महाद्वीप की प्रमुख नदियां। सबसे पहले आप ये जानें कि अफ्रीका महाद्वीप जो है वह दुनिया का क्षेत्रफल में दूसरा तथा जनसंख्या में भी दूसरा स्थान है। किसका? अफ्रीका महाद्वीप का। यानी जनसंख्या एशिया के बाद, एशिया के बाद जनसंख्या सबसे ज्यादा निवास करती है अफ्रीका महाद्वीप में, और क्षेत्रफल भी एशिया के बाद अफ्रीका का दूसरा है, क्षेत्रफल में दूसरा स्थान है। 55 देश हैं, 49 मुख्य भूमि पर, 6 द्वीपीय देश। देखिए मैं आपको दिखा दे रहा हूं मैप में, ये है अफ्रीका महाद्वीप, ये, ये यहां से, ये अफ्रीका है दोस्तों, ये यहां से, ये यहां से, ये, ये अफ्रीका महाद्वीप है। 49 देश मुख्य भूमि पर हैं, 6 द्वीपीय देश हैं। Madagascar, Mauritius, Seychelles, Comoros, Sao Tome Principe, Cape Verde, 6 देश द्वीपों के रूप में है और मुख्य भूमि में 49 देश है। ठीक है, उनका नाम मैं एक बार आपको बता चुका हूं, बताने की अब जरूरत नहीं है। हम नदियां पढ़ते हैं, नदियां। आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे लंबी नील नदी, आपने नाम सुना होगा कि दुनिया की सबसे लंबी नील नदी, नील नदी इसी अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। दुनिया की सबसे लंबी नदी तो अफ्रीका की सबसे लंबी नदी भी है। जो मैंने आपको बताया, दिखाया अफ्रीका महाद्वीप, इसी महाद्वीप की नदी है। आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे और अन्य कई प्रमुख नदियों के बारे में भी पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं नील नदी के बारे में। अफ्रीका महाद्वीप की नदियों में दो भाग बनेंगे। आज part-1 है, कल पढ़ेंगे part-2। part-1, कल पढ़ेंगे part-2। सबसे पहले नील रिवर, नील नदी दुनिया की सबसे लंबी नदी है, आपको पता है। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, जो दो नदियों के संगम से बनती है। ये जो नील नदी है ये दो नदियों के संगम से बनती है, यानी दो नदियां निकलती हैं, मैं आपको बताऊंगा कहां कहां से निकलती हैं, फिर दोनों जब एक जगह मिल जाती हैं वहां से नील नदी का निर्माण होता है। ठीक है, नील नदी दो नदियों के संगम से बनती है जो निम्न है। वो दो नदियां कौन कौन सी हैं? एक का नाम है श्वेत नील नदी, एक का नाम है नीली नील नदी। श्वेत नील नदी को इंग्लिश में कहते हैं व्हाइट नील रिवर और नीली नील नदी को कहते हैं ब्लू नील रिवर। अब हम इनके बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। आज के part-1 में केवल नील नदी का विस्तार हो पाएगा, कल अन्य बहुत सारी कांगो नदी, नाइजर नदी, बहुत सारी नदियां हैं, कल पढ़ेंगे। देखिए श्वेत नील नदी के बारे में पढ़ते हैं। श्वेत नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील से होता है। विक्टोरिया झील मैं आपको अभी बता दूंगा विक्टोरिया झील अफ्रीका में कहां पर है। श्वेत नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील से होता है, अफ्रीका की झील है विक्टोरिया झील। श्वेत, ये तथ्य होगा। इसके बाद श्वेत नील नदी विषुवत रेखा को एक बार काटती है, कहने का मतलब विक्टोरिया झील से निकलकर ऊपर की ओर जाती है, ठीक है। विषुवत रेखा है, ये देखिए मैं थोड़ा सा दिखा दूं आपको, ये देखिए ये जीरो ये जीरो डिग्री अक्षांश है, यहां पर विक्टोरिया झील है, ये विक्टोरिया झील है, ये विक्टोरिया झील, तो यहां से निकलती है श्वेत नील नदी और इस जीरो डिग्री अक्षांश को एक बार काटती है। यही बताया गया है कि श्वेत नील नदी विषुवत रेखा को एक बार काटती है। ये निकलती कहां से है श्वेत नील नदी? विक्टोरिया झील से। विषुवत रेखा को एक बार काटती है। युगांडा, युगांडा एक देश है, युगांडा, केन्या, सोमालिया, आपने नाम सुना होगा युगांडा का। युगांडा की राजधानी है कंपाला, श्वेत नदी के तट पर ही स्थित है। यही श्वेत नदी, श्वेत नील नदी के तट पर ही स्थित है। क्या? युगांडा की राजधानी, युगांडा एक देश है, इसकी राजधानी कंपाला किस नदी के तट पर है? श्वेत नील नदी के तट पर है। युगांडा में श्वेत नील नदी पर ओएन बांध, ओएन बांध ये है या ओएन बांध निर्मित किया गया है, यानी कि इसमें युगांडा देश में श्वेत नील नदी पर एक बांध बना हुआ है, इसका नाम है ओएन बांध, ठीक है। और दक्षिणी सूडान की राजधानी, दक्षिणी सूडान एक देश है, 2011 में इसे मान्यता संयुक्त राज्य संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ ने दिया था, यूएनओ ने इसको मान्यता दिया है, एक सौ तिरानवे देश की मान्यता दी है दक्षिणी सूडान 2011। दक्षिणी सूडान की राजधानी जूबा भी इसी नदी के तट पर है। कितने देशों की राजधानियां हो गई प्रमुख देश? एक तो है दक्षिणी सूडान की राजधानी जूबा, इसी नदी के किनारे है। एक है युगांडा की राजधानी, क्या है युगांडा की राजधानी? कंपाला, इसी नदी के किनारे है। ओएन बांध इसी नदी पर बनाया गया है, विक्टोरिया झील से निकलती है, विषुवत रेखा को एक बार काटती है। ये हमने श्वेत नील नदी के बारे में पढ़ लिया। अब थोड़ा सा डिटेल नीली नील नदी के बारे में भी पढ़ लेते हैं, देखते हैं। अब पढ़ते हैं नीली नील नदी। अभी आपने पढ़ा श्वेत नील नदी, श्वेत नील नदी कहां से निकलती है? विक्टोरिया झील से निकलती है। अब इसको देखते हैं नीली नील नदी को। दो नदियां हैं, नीली नील नदी, श्वेत नील नदी। नीली नील नदी कहां से निकलती है? नीली नीली नील नदी का उद्गम एक देश है इथियोपिया। इथियोपिया की टाना, कहीं कहीं आपको ताना मिलेगा, टाना, क्योंकि इंग्लिश का जब ट्रांसलेट होता है तो थोड़ा सा शब्दों का फेरबदल हो जाया करता है, अक्षरों का।
तो इथियोपिया की टाना झील से इसका उद्गम होता है किसका? नीली नील नदी का। और जो श्वेत नील नदी है वो कहां से निकलती है? विक्टोरिया झील से। इसका उद्गम होता है इथियोपिया की टाना झील से। श्वेत नील नदी और नीली नील नदी, देखिए मैंने बताया कि जो नील नदी बनती है तो दो नदियों के संगम से बनती है, नीली नील नदी एक श्वेत नील नदी। तो ये कहीं ना कहीं आपस में जाकर मिलती होंगी तब तो संगम होता है, तब तो मिलकर एक संयुक्त धारा को नील नदी का नाम दिया जाता है। कहां पर मिलती है उसको देखते हैं। श्वेत नील नदी और नीली नील नदी के संगम पर सूडान की राजधानी खार्तूम स्थित है। अब इस क्वेश्चन से आप दिमाग लगा सकते हैं कि श्वेत नील नदी और नीली नील नदी के संगम पर सूडान की राजधानी खार्तूम स्थित है, यानी संगम कहां पर हुआ? सूडान की राजधानी खार्तूम में। तो इससे एक प्रश्न ये बना कि ये दोनों नदियां नील नदी, नी-, श्वेत नील नदी और नीली नील नदी आपस में कहां पर मिलती हैं? सूडान देश के खार्तूम, सूडान देश की राजधानी खार्तूम में दोनों नदियां आपस में मिल जाती हैं। ठीक है, अब यहां से बनी नील नदी हो गई, दो नदियों, दो नदियां समाप्त होकर आपस में संगम के बाद नील नदी कहलाई। अब नील नदी जो नीली नील नदी है तो सूडान में पेन्नार बांध स्थित है। पेन्नार बांध कहाँ स्थित है? ये मिलने के पहले, यानी मिलने के पहले अभी नील नदी नहीं बनी है, दोनों नदियां नहीं मिली, उससे पहले ही नीली नील नदी पर यानी ब्लू नील रिवर में क्या है, पेन्नार बांध एक बनाया गया है, पेन्नार नाम का बांध बनाया गया है। ठीक है, मिस्र की राजधानी काहिरा, मिस्र की राजधानी जो काहिरा है, मिस्र इंग्लिश में नाम उसका इजिप्ट है, मिस्र या इजिप्ट, मिस्र की राजधानी जो काहिरा है नील नदी के तट पर ही स्थित है। मिस्र की राजधानी काहिरा कहाँ स्थित है? किस नदी के तट पर? नील नदी के तट पर, यानी मिलने के बाद नील नदी हो गई, उस समय है स्थित नील नदी में। मिस्र में नील नदी पर एक आसवान बांध बनाया हुआ है। आसवान बांध और नासिर झील दो चीजें हैं। मिस्र देश में नील नदी पर एक बांध है, उसका नाम है आसवान बांध। आसवान बांध बनाया गया है और एक झील है नासिर झील भी स्थित है। दो चीजें हैं मिस्र में। मिस्र की राजधानी कहाँ स्थित है? नील नदी के किनारे। मिस्र में एक बांध है आसवान बांध और एक झील है नासिर झील। ठीक है, नील नदी के मुहाने पर सिकंदरिया बंदरगाह स्थित है। नील नदी के ही मुहाने पर, नील नदी के मुहाने पर सिकंदरिया बंदरगाह स्थित है। यह मिस्र का सबसे बड़ा बंदरगाह है। ठीक है, मिस्र से नील नदी का मुहाना है, कहाँ मुहाना है इसका? भूमध्य सागर में। भूमध्य सागर में आपको थोड़ा सा मैप में दिखा, दिखाई दे रहा हूं। <coughs> ये है ये मिस्र है, ये पूरा भूमध्य सागर है। ये यहां से जो नीले कलर का आपको दिख रहा होगा ये भूमध्य सागर है। इसी भूमध्य सागर में ये मिस्र देश आपको दिख रहा है, ये ये मिस्र है पूरा। यहां से ये यहां से नील नदी देखिए जा रही है और यहां पर मिस्र से होकर, यानी मिस्र देश से होकर मुहाना बनाती है, मिस्र देश से होकर मुहाना बनाती है, मिस्र देश में ही मुहाना बनाती है भूमध्य सागर में। ठीक है, तो मिस्र देश में क्या क्या है? मिस्र देश की राजधानी देखिए नील नदी के किनारे है, एक आसवान बांध है और एक नासिर झील है। और मिस्र में ही एक सिकंदरिया बंदरगाह है। किसके मुहाने पर? नील नदी जब मुहाना बनाती भूमध्य सागर में गिरती है तो वहीं पर एक बंदरगाह बनाया गया है, उस बंदरगाह का नाम है सिकंदरिया। यह मिस्र देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। <coughs> मिस्र देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। देखिए नील नदी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, मैंने आपको बताया मिस्र उत्तर में है और विक्टोरिया झील जो मैंने बताया नीचे है। ठीक है, एक जो श्वेत नील नदी है विक्टोरिया झील से निकलती है और नीली नील नदी इथियोपिया की टाना झील से निकलती है। ठीक है, दोनों सूडान की राजधानी खार्तूम में मिलने के बाद उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। ठीक है, नील नदी उत्तर की ओर प्रवाहित होती है क्योंकि अफ्रीका का जो ढाल है <coughs> भूमध्य रेखा के बाद उत्तर की तरफ है, इसलिए नदियां जिस तरफ पृथ्वी का ढाल होता है उसी तरफ नदियां बहती हैं। नदियों का बहना ये दर्शाता है कि ढाल किस तरफ है। <coughs> नील नदी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती हुई, यानी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती हुई <coughs> भूमध्य सागर में गिर जाती है। यानी नील नदी का मुहाना कहाँ है? भूमध्य सागर में। मैंने आपको बताया, दिखाया भी भूमध्य सागर। नील नदी का मुहाना कहाँ है? भूमध्य सागर में। बहती किधर है? दक्षिण से उत्तर की ओर। हमेशा मैप में जब आप देखें तो मैप में हमेशा ऊपर की ओर उत्तर होता है, ध्यान दीजिए, ऊपर की ओर उत्तर हमेशा मैप में, किसी भी मैप को आप देखेंगे तो ऊपर की ओर उत्तर होता है। नील नदी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती हुई भूमध्य सागर में गिर जाती है। एक तथ्य और देख लीजिए, <coughs> आपने सुना होगा मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है, नील नदी की देन कहा जाता है, मिस्र को नील नदी की देन कहा जाता है क्योंकि जब नील नदी बनी, नील नदी का निर्माण हुआ तो उसके किनारे एक शहर बसा मिस्र नाम का, बाद में देश हो गया, लोगों ने रहना शुरू किया धीरे धीरे, बाद में देश का रूप ले लिया। इसीलिए नील नदी, क्योंकि पहले लोग क्या थे, पहले जल के संसाधन इतने ज्यादा तो है नहीं, थे नहीं, तो लोग सबसे पहले कहाँ बसे? नदियों के किनारे, जहां जल की उपलब्धता लोगों को आसानी से मिल सके। ठीक है, इसीलिए वहां लोग नील नदी के किनारे रहना शुरू किया उन्होंने मुहाने पर। नील मिस्र से होकर जा रही है नदी, धीरे धीरे जनसंख्या बढ़ी, देश का रूप लिया मिस्र, ठीक है। तो जो नील नदी को, नील नदी की देन या नील नदी का वरदान कहा जाता है मिस्र देश को, इसको, इस तथ्य को कहा किसने? हेरोडोटस ने। आपने नाम सुना होगा हेरोडोटस का। हेरोडोटस है कौन? इतिहास के जनक, father of history. Father of history कौन है? हेरोडोटस। इन्होंने कहा था, यानी हेरोडोटस ने ही कहा था मिस्र को नील नदी की देन। दोस्तों part-1 में हमने नील नदी के बारे में विस्तार से जाना। part-1 में नील नदी के विस्तार से जाना, नील नदी कैसे दो नदियों के संगम से बन, दो नदियों, दो नदियां निकलती हैं, कहाँ से निकलती हैं, कहाँ पर मिलती हैं, कहाँ क्या बांध है, सब हमने पढ़ा। part-2 में हम बहुत सारी नदियां हैं, काहिरा, कांगो, कांगो गणराज्य, बहुत सारी नदियां हैं, कांगो या जायरे नदी, <coughs> उसके बारे में हम part-2 में पढ़ेंगे। part-1 में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने मित्रों को शेयर करिए। मिलते हैं कल अगले वीडियो में part-2 में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।